जस्पाती जिंदगी स्टोरीज चो तो हड़ा स्वागत है हाजर हाँ एक नमी कहानी दे नाल आज दी कहानी शमशील संग सोटी द्वारा लिखी गई है उमीद है तुसी पिसांद करूँगे नमबरदार सर्दार बकतावर सेंग दी खुली डुली हवेली दी बाहरली बैठक वेच पेंड वालया वासते चार-पंच कुरसियां हमेशा लग्यां देस्तियांसान बैटक वेच पैंड़ दे लोका मास्ते पीन वाली पानी दे प्रबांद लेगी पानी दे टेंकी वेच बरफ पई रेंदी नमबरदार ने अस निमेकली सेवा सबंदी सुखवांत नादा एक नोकर वी रख्या होया सी जेडा नमबरदार साबनों मेलनाई लोकाली पानी प्योंदे नाल नाल हवेली दी बैठक ना लागदी छोटी जेहिर सोई वेच चा पानी दा प्रबांद वी कारदा सी आज नमबरदार बकतावर सेंग दा एकलोत्ता मुंडा रजिंदर सेंग इसे बाहरली बैठक वेच बनी अलमारी वीचले खान्ने दी नोकर्च रखे छोटे जे संदूक वीच्चों आपने बापू वाले हरे रंग दे बटूए नू बाहर कड़के औस वेच संबालके रखी आपने बापू बेबेदी तस्वीर नू गौर नाल वेखरे आसी असनू ओ पाली आदा आरे आसी जदो निक्के हुन्देयां बापू तो कदे कदाई जेब खार्च मांगदा बापू असनू जेब खार्च चाई चाई दिन्दा ते बापू कोड़ पैसे मांगद्यां वेख रजिंदर दी मा बड़ी खुशी महसूस कार दी राबदा शुकर मनोंद्याउं अक्सर सोच दी कि असना लाडला पुत्तर वड़ा होके भी इसे तरा आग्या कारी रहे आप जी दे स्कूल मुखी नरिंदर आई तो हाड़ा पता लेन आई ने वो बाहर खड़े ने सुखवांत दी गालसाउन के रजिंदर सेंग बुलिया सुखवांत ए चाबी चाक ते उना नू अंदर बुलालाया उना ले चापानी दा प्रबांध विकार सुखवांत ने रजिंदर सेंग दे स्कूल मुखी नू साथ्रीय काल बुलाके बाहर ली बैठक वेच बैठाली केहा कोचेर मगरों रजिंदर सेंग वापस बैठक वालाया रजिंदर सेंग सरकारी स्कूल वेच मास्टर वजो नौकरी कार रहा सी स्कूल दा मुखी औस देख काफी दिना तो बिमार रहन देया, छुट्टी दे होन करके औस प्रती फिकरमांद हुन देया, पता लेन आया सी रिजिंदर सेंग ने बड़े सतकारना स्कूल मुखी नू जी आया आठ्या, गल्ला करदेया कोच जर बीत्या सी के सखवांत चाहते बेस्कोट ले आया गल्ला कारदेया कारदेया, स्कूल मुखी दी निगाब बैटक वेच एक कोनने दे पई उसने छोटे जे मेज दे पई, काफी प्राणे बटुए बारे रिजिंदर नू पुछ्या रिजिंदर जी, जेकर बुरा ना मननू, ता एक गाल पुछ्या स्कूल मुखी दी गाल सौन के रिजिंदर बुल्या सर तोसी उमर चे वड़े होन साथ का, मेरे पितावर गी हो जो पुछना चौन दे हो, बेच एरिक पुछो रिजिंदर जा जवाब सौन के स्कूल मुखी बुल्या रिजिंदर आ सामने मेज़ दे फटया प्राणा हरे रंग दा बटूआ पया है लागदा बड़ा संभाल के रख्याए तू स्कूल मुखी दा स्वाल सौन के रिजिंदर बुल्या हान जी सर, ए बटूआ मेरे बापु जी दे निशानी है ते मैंनू बापु जी दे याद नू संभाल के रख्याए सिकून मिल्दा है स्कूल मुखी ने गाल लगे तो और देया के हाँ रिजिंदर की मैं इस बटूआ नू वेख साकदा हाँ ए सौन के रिजिंदर ने स्कूल मुखी नू बटूआ फड़ा देता उसने बटूआ खोल के देख्या ता एस वेच रिजिंदर दे बापु वेबे नाल उस दी बचपन वड़ी तस्वीर सी तस्वीर वेख के रिजिंदर पावक हूंदयां बुल्या सर मैं हे तस्वीर एस ले संभाल के इसे बटूआ वेच रख्या ताँ जो बापू बिबे हमेशा मेरे राध सेरे बने रहें एस साधका मैं जंदगी वेच हैमती बन के अपने बापू वांगू जयों दियां ते परवार प्रती बन दी जिम्मेवारी न बौन दियां जंदगी दा पैंडा तैकार इस रंगले दुनिया में जो रुकसत हो जामा रजिंदर नो चपक राऊंदेया स्कूल मुखी ने उसनो चंगी सेहतियाबी दा अशीरवाद दिता उसनो जल्दी ठीक हो जान स्कूल जोईन कार नो केंदेया विदा लई रजिंदर दे कार्तो वापस जान दियां स्कूल मुखी नो समा याद आया जदो रजिंदर सेंग आपने माप्यां दी बे जोड साक्त मेंत दे बलबुते पड़ाई करन तो बाद आपने पैंड तो वी किलोमेटर दूर स्थैत पैंड दे सरकारी स्कूल वेच सरकारी मास्टर वजो नोकरी करन लई अपने माप्या नाल आहा हजर होया सी स्कूल वेच हाजरी देन समेदा द्रश ते होर गल्ला याद कारदेयां स्कूल मुखी सोच रहा सी कि आज दे जमाने वेच भी रजिंदर वरगे सर्वन हैगे ने नौकरी कारदयां हार में हिनेच जदो वी तनखा रजंदर दे खाते वेचाओं दी ताउ बैंक चों कडवाके तनखा अपने बापु दी तली दे तरदा औस दे बापु दी चेरे दी खुशी देखन वाली हम दी रजंदर सेंग जदो बापु जी तू अपने जेव खार चली मांग कारदा था बापु अक्सर किहा कारदा पुत्रा होण एतन खा तू अपने कारवली नू दे दिया कर होण मेंनू ऐस जुम्मेवारी तो मौक्त कारियार एस सबकोच सौन अगो रजंदर सेंग दी कारवली केंदी बापु जी पामे साड़े व्यानों पांच साल हो गए हन पर मैंनू ते रजंदर जीनू तो हाड़े हत्थों इचेव खर्च लेना मनजूर है बड़ेयां द्वारा दित्ते पैसें वेच बरकत हुन दिया जैस वेच रब असीसा देन लई आप बौड़दा है एसले पामे मैं ते रजंदर दोमे कमाउन दे हां पर इस कमाई नू सामबन दे हाकदार तुसी यूँ असी नही ए तो हड़ा अशीरवादी है जैस करके असी कोच कमाउन दे योग होए हां आपनी नू राणू दे मूहों ए सदकार पर इशाब्द सोनके रजंदर सैंग दे बापु जी बड़े खोशोया कार दे सान ते आकसर असी सा दिन दे आख दे राणू ता अंदने उं मापे जिनना तेरे वर्गी गुणी थी साड़े खान दांदी नू बणाई राणू वी अपने सोरे दे मूहों अपने मापियां दे त्रीफां दे बोल सोनके राबदा शुकर मनाया कर दी कि उसनों सोरा परवार उस दे आपने मापियां वर्गा मिलेया है असल वेचर जिंदर सेंग दा बापू एकला नमबरदारी नहीं सी सगो दुन्यावी तोर तेवी हर वर्ग दे दोक सोकनों सामजन वाला एक लाकी बंदा सी सारे पैंड वेच ता की आसपास दे पिंदा मेच वी नमबरदार बखतावर सेंग दी अपने वधियास लिके कारण बहुत इज़त सी नाल दे पिंदा मेचों मी लोग सरकारे दरबारे कम्माले औस कोडों सलाम अश्वरा लेन अकसर आउंदे सान ज़दोवी नमबरदार कोड कोई सजण काम करवानों दा ता आउंगसर उसदे पुत्तर ते नूँदी तरीफ जरूर करदा आख दा बाई राब नूँपत्तर देवे ता तेरे नूँपत्त वर्गे देवे जडे आजदे जमाने वेच भी आग्या कारीने एदर ज़दोवी रजिंदर सेंग ते उसदी पत्नी राणों ने शेरों कोज खरीद के लिवना तर रजिंदर आपनी पत्नी सामने बापुजी तो खार्च वासते पैसे मागदा ते बापुजी लेवी कोज लुडीन दी वस्तूले आउनले पोच दा बापुजी बड़े ठ्रम्मे नालोस दी स्वर्गवासी बेब्य दी तस्वीर वल वेके अखां पार दे ते आख दे पुत्रा आज तेरी बेब्य जहुंदी हुंदी ता बड़ी खोश हुंदी ए सब वेके पर अफसोस उसनू रबने मेथों खोले आसी तेरे व्यादे चा उसने खूब मनोने सी बापुजी दिया अखां पूंज दिया राणो बोली बापुजी पामे मैं अपनी सासनू नहीं वेख्या परे तस्वीर एंज लाग दिया जिमें कह रही होवे राणो ती ये जे कर कोई तकलीफ है ता दास मैं तेरे बापुणू कया दिनिया के मेरी ती राणो नू किसे ने कोज कहा ता मैं थो बुरा कोई ने हूँ राणो दी एग अलसान के बापुजी चप होके असमान वाल चात मार के चप हो गई कहन लगे ती ये मैंनू साब पता के तू तेर जिंदर मेरा एना त्यान राख देओ ता जो मैंनू एकलापा कदे भी महसूस ना होगे मैंनू ता राबदी दित्ती दो वाक्त दी रुखी मिसी स्रेट कलने कपड़ा ते सेरते छातो तो लावा खोर कोज नी चाहिदा एस उनके रिजंदर आपने बापुजी नू कहनदा बापुजी तूसी कारदियां जिम्मेवारी ना फिकर ना करया करो ते अराम करया करो असी सारियां जिम्मेवारीयां साम लमांगे तूसी चंता ना करया करो एश करो बस तूसी साड़े राद सेरे बाणके साड़े कानम रोडने न पुलना क्योंकि साड़े सहीत तौर्दे रहन लई तो हाड़ी आख़ां दी कूर बड़ी लाजमी है हाँ साच बापुजी तो हाड़ी द्वाई भी मुकण माली है ओवी एक कुल दीव डाक्टर तो लेया मागे एक एर जिन्दर ते उसदी वट्टी स्कूटर ते बैट शहर नो तोर गई इद्धर नूप पत्ते शहर जान मगरूं रिजिन्दर दा बापु अपनी वट्टी दी तस्वीर मुरे खलोत्ता गलां कारदा बोलेया बीरो, ता अनता तू जो जान लगी मेरी चोली आग्याकारी पुत्तर पागे मैं राबुकलो एही मागदा कि तू हर जनम मेरी पत्नी हुमे तेरे जिन्दर वरगा आग्याकार पुत्तर ही मिले आथन मिले नंबरदार दे नूपत का राई तर जिंदर दी पत्नी ने हाथ वेच फड़े लिफाफे बापुजी नु फड़ोंद्यां के हाग बापुजी आतो हाडेली रांगदार कोड़ता ते चिट्टे पिजामेदा कपड़ाले आंदा है एस नाल मावे वाली पूरी पाग ते चमडे दी काले जुत्ती विले आंदी है आतो हाडे दवाई वळाले फाफावी हैगा नुँ पत्थ द्वाराले आंदे कपड़े पाग जुत्ती वळे ले फाफावेखे बापुजी मानी मान खोश होई एस्तो बादर जिंदर बोल्या बापु जी आज ही पेंडवाले गुर्मक सेंग दार जीनू कोड़ता पजाम्मा स्याउनली दे आयो साधी टोर की कारनी जेकर तुसी चाज़ता कपड़ा ना पाया ते पैर वेचे सोनी जे जुत्ती ना पाई पुत्र दे मुhnों चापर यां गल्ना सोनके बापु दियां अख़्ा में चे खुशी दे हंजू आगे बापु बोल्या पुत्रा तेरे वर्गा पौत रब हर जनम वेचे सारे अनू मिले बापु दियां अख़्ा पूचदार जिंदर बोल्या बापुजी, आज मैं जोवी यां ए सिर्फ तो हड़े करके हैं बेबे मगरो तुसी ही मैंनू मा ते बाप बन के पालया सामबया पड़ाया ते लखाया जेकर तुसी मैंनू सही रास्ता नाद खाया हुंदा ता शायद मैं भी नशे दी दलदल वेच फासके जा हाथ वेच हथियार फड़ के खान दान दी बदनामी करोण वेच खोई कसर ने सी छड़नी मैं जिनने मरजी जन्म लेलमा पर तो हाड़ी मेनत दा मुल कदे नी मोड साकदा रजंदर ते बापुदियां पावक गलना सोण के राणों बुली बापुजी तुसी साड़ी शान हो तो हाड़ी आखा मेच हंजू बेलकुल नी फाब दे मैं नुओ दन याद जदो मैं इस कार वेच अपने बाबल दे वेड़े तों डोली वेच भैके ओना सी तुसी मेरे बाबल अगे चोड़ी अड़के केहा सी सरदार नरंजन सेंग जी आज जतों ए तो हाड़ी ती नई बालके मेरे कार वेच चानन फलाण वाली नूँदे रूप वेच मेरी ती होवेगी आपने नूँदे मुहो ए शाब्द सोण देया बापु फेर पावखुन देया बुल्लया ती ये तानने उमापे जिनना तेरे वरगिती मेरी चोड़ी वेच पाई बापु दे बोल सोण के राणो बोली बापु जी एस उमरे तो हड़ी आखमी चो वागदे हंजू चंगे नी लागदे तो हड़ी उमर अराम करन दिया ना की पावख होंदेया हंजू वहांदी एमे न बढ़ा सोच्या करू गल्ला करदेया पताई नी लगया कदो अथन्दा वेला हो गया ते वेंद्या वेंद्या असमान वेच चारे पासे लिश्कोरा मार दे तारे नजरों लगे अजेहा कुदर्ती नजारा वेह के बापुजी रजिंदर ते राणो निम्मा जा मस्करोंदे परतीत होई रोटी खान मगरों वेडे वेचे ही बापुजी दे नाल नाल रजिंदर ते राणो भी मंजा डाके लेट द्या दोक सोक सांजे करन लगे इसे दुरान ए पता ही नी लगया कितिनना दी आख कदों लग गई अगले देन स्वेरे ही कुकड़ दी बांग सोंड के रजिंदर ते राणो जाग के बैगे पर बापुजी उमे ही मंजेते लेटे रहे इदर बापुजी नु परेशान ना करन बरे सोचके उनना नु सुत्यां छाटके दोंए चुप चाप करदे कामकार वेच जोट गई लग पग एक डेड़ केंटे बाद चाप इन लई राणो ने आवाज मारी ता बापुजी ना उठी बापुजी नु एस तरा अवाज देन ते ना उठन करके दोंए कबरा आ गए ते उना नु किसे अन्होनी गल्दा खत्रा जाप्या अचानक मची हफडा दफडी वेच पैंड़ दा सियाना डॉक्टर हर नाम संग सद्या गया हर नाम संग ने बापुजी नवजवेह के मयू सुन्दे आख्या रजिंदर पोत तेरा बापु तेरी बेबे कोल पक्के तोर तेव ढारी मार गया डॉक्टर दे मोहो निकले एना शाब्दाने वेडे वेच चीक्ची अड़ा पादेता रजिंदर तेरानों पुबबा मार मार उची उची रोन लगे बापु जी दी मौत दी खबर जिमें ही पैंडवालें तक पहुंची ता एंज लगया जिमें खुश्यानों ग्रेहन लागया होए कारवेच बड़ी पीड हो गई एदर रजिंदर ने बापु जी दी मौत बारे आपने स्कूल मुखी नू सूचना दिती सी कौश देर बाद स्कूल मुखी आपने स्कूल दे अदे आपक साथिया नाड अफसोस करन पुझ जा जों ही बापु दी देनू इश्नान करवान दी त्यारी होन लगी ता अचानक बापु दी जेब विच्चों हरे रंग दा बटुआ तर्ती दे डेगबया ते एस विच्चों और जिंदर दे बापु बेबे दी तस्वीर भी बाहर आगी हर जीते सर पांचने और जिंदर नू बटुआ फड़ाया ता ओ बटुआ हाथ वेच लेके तर्ती ते डिगगी बापु बेबे दी तस्वीर नू फड ताहा मार मार रोंदिया आखन लगा बापु वापस आजा पहला बेबे चाट गई सी ते आज तुम भी वेड़ा सुनना कार चलने आव एग सारा पेंड तेनू अवाजा मार रेया रिजंदर नू रोंदिया देख राणो भी उच्ची उच्ची ताहा मार दें बोली बापु सानू एकल्या चाट केड़े अंजान रहा ते तौर गया लागदा तेनू मेरी अवाज सुनाई ने दिन्दी जो हुन उठन दा नाम नहीं लेंदा सानू कीदे सहारे चाट गयां दू इस गमगीन महौल वेच सारे अंदिया अखा मिचों बापु दियां गल्ना चीन्ती कर दियां वेर ए हंजू रुकंदा नाम नहीं सान लेंदे आज बापु दियां सेफता कर दियां मौके ते मजूद लुकां दी जुबान नहीं सी ठक दी बापु नो जहान नो रुक्सत होयां काफी अर्शा हो गया पर जिंदर ने बापु वाला हरे रंग दा बड़ुआ अजे वे संबाल के रख्या होया सी ओ एस बड़ुए विच रखी बापु बेबे दी फोटो एही आख दी जाप दी पौत असी पा में तेरे को ना होके लंबिया वाटना दे पांदी हो गए पर साड़ा अशीरवाद सदा तेरे ते राणों दे नाल है सो एसी कहाणी शमशील सिंग सोटी द्वारा लिखे हुई तो हड़ी की विचार हैं चंगी लगी ता लाइक भी करेओ दोस्ताना शेर भी करेओ ते चैनल वे सब्सक्राइब कर लेओ ते आपने विचार जरूर जरूर लेखके दसेओ कहाणी बारे बाकी दियां कहाणी वे चैनल पर जाके जरूर सुनियों उमीद है तो नूवी बहुत पसान दन गया एक कहाणी सोन दी बहुत बहुत तान बाद